Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT। दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों में सहायक शिक्षक के रूप में अपने दायित्वों का निर्वहन कर रहे हैं, या आप हेड टीचर हैं या प्रभारी शिक्षक हैं और विद्यालयी कार्यों को संजीदगी से आप अपने दायित्वों का निर्वहन कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने जा रहा है। क्योंकि दोस्तों, भारत सरकार एक सर्वेक्षण दोस्तों कराना चाहती है और ये सर्वेक्षण उत्तर प्रदेश के जो भी शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हैं, जो विद्यालयी परिवेश में शैक्षणिक एवं गैर शैक्षणिक कार्यों को करते हैं, जो अपना समय व्यतीत करते हैं, यानी जो शिक्षक शिक्षिका भाई बहन विद्यालयी परिवेश में जब भी शैक्षणिक गतिविधियों को करते हैं तो उसके साथ साथ वो क्या कर रहे होते हैं उसका प्रपत्र आपको भरने हैं। उसके अलावा कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो कि गैर शैक्षणिक हैं, यानी विद्यालयी परिवेश को स्वच्छ रखना, इलेक्शन ड्यूटी, डिजास्टर मैनेजमेंट, ऐसे ही नौ कैटेगरी के ऐसे बातें हैं जो कि गैर शैक्षणिक दायरे में आती हैं। तो दोस्तों, गूगल फॉर्म को जनरेट किया गया है प्रत्येक हेड टीचर के लिए और शिक्षकों के लिए भी, सहायक शिक्षकों के लिए भी। मैं उस जो लिंक है उस जीवित लिंक को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पहला लिंक हेड टीचर के लिए होगा और दोस्तों दूसरा लिंक जो होगा वो सहायक शिक्षकों के लिए होगा। वहाँ आप इजीली टैप करके आप इस क्वेश्चनर को, यानी जो भी प्रश्न फॉर्म को खोलने पे आते हैं, उस क्वेश्चन को आप फिल कर करके फॉर्म को फाइनली सबमिट कर सकते हैं। तो आते हैं, देखते हैं पत्र और क्या क्या आपसे अपेक्षाएं की जा रही हैं, कैसे कैसे आपको इस फॉर्म को भरने हैं। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें, 15 फरवरी 2022 तक इस फॉर्म को सभी शिक्षकों को भर देने हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं पत्र जारी हुआ है महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय से और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश को ये पत्र जारी हुआ है। और यहाँ बात हो रही है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के परिप्रेक्ष्य में ऑनलाइन सर्वेक्षण के संबंध में। ये एनईपी 2020 के परिप्रेक्ष्य में ही ये सर्वेक्षण दोस्तों कराया जा रहा है। और इसमें बात, बात कही जा रही है कि ऊपर कृपया उपर्युक्त विषयक श्री राहुल पचौरी, उप सचिव शिक्षा मंत्रालय, स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग, शास्त्री भवन, नई दिल्ली के पत्र संख्या डीओ लेटर नंबर दोस्तों दिया गया eight fifty two oblique two zero two one I S एक दिनांक 20 जनवरी 2022 छाया संलग्न का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा ये अवगत कराया गया कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के परिप्रेक्ष्य में शिक्षकों द्वारा शैक्षणिक एवं गैर शैक्षणिक गतिविधियों में दिए जा रहे योगदान का आकलन करने हेतु सर्वेक्षण किया जा रहा है। तत्क्रम में दो गूगल सर्वेक्षण प्रपत्र विकसित किए गए हैं, जिनके लिंक निम्नवत उल्लिखित हैं। तो दोस्तों, ये पहला जो लिंक है वो हेड टीचर के लिए है, जिसको परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय के हेड टीचर, प्रिंसिपल या इंचार्ज जो भी टीचर होंगे उन्हें इसको भरने होंगे। और इसको ये लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक दे दूंगा हेड टीचर का, जहां आप टैप करके ईजिली इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दूसरा ये फॉर्म टू जो है वो सहायक शिक्षकों के लिए है। अब यहाँ आगे बात हो रही भारत सरकार के उक्त पत्र में उल्लिखित प्रपत्र संख्या एक पर समस्त परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों एवं प्रपत्र संख्या दो पर समस्त परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के न्यूनतम एक परसेंट शिक्षकों द्वारा। तो यहाँ पे हेड टीचर को तो सारे हेड टीचर को इस फॉर्म को भरने हैं, पर फॉर्म संख्या एक। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है कि फॉर्म संख्या दो की जो बात हो रही है वो समस्त परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के लिए न्यूनतम एक परसेंट शिक्षकों, अधिकतम तो कुछ भी हो सकता है, जो टीचर इंटरेस्टेड हैं वो बिल्कुल भरें, क्योंकि यहाँ पे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की बात हो रही है। उसी आपका जो फीडबैक रहेगा, विद्यालय परिवेश में आपको कौन सी शैक्षणिक गतिविधियाँ करानी होती हैं, कौन सी गैर शैक्षणिक कार्यों में आपको इन्वॉल्व कर दिया जाता है, जाने अनजाने आप उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में ये फीडबैक जब देंगे तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जो दोस्तों लागू होगी, ऐसी ही योजनाएं प्रभावी होंगी, ऐसी ही नीतियां आएंगी जो आपके लिए बेहतर विद्यालयी वातावरण का सृजन कर सकती हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है जो फॉर्म संख्या प्रपत्र संख्या टू पर समस्त परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों की न्यूनतम एक फीसदी शिक्षकों द्वारा दिनांक 15 फरवरी 2022 तक ऑनलाइन सूचना अंकित की जानी है। अतः निर्देशित किया जाता है कि जनपद के समस्त परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के हेड टीचर एवं शिक्षकों को उक्त से अवगत कराकर निर्धारित समयावधि में ऑनलाइन माध्यम से उक्त दोनों प्रपत्र भरने के लिए अपने स्तर से निर्देशित करते हुए आवश्यक कार्रवाई कराने का कष्ट करें। भवदी भवदिया डॉक्टर सरिता तिवारी, अपर परियोजना निदेशक। तो दोस्तों ये जो पत्र है चूंकि इंपॉर्टेंट है, इसकी कॉपी खंड शिक्षा अधिकारी समस्त विकास खंड उत्तर प्रदेश को शेयर हुई है, मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक बेसिक समस्त मंडल उत्तर प्रदेश को शेयर हुई है, शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा निदेशालय निशातगंज लखनऊ को शेयर हुई है, विशेष सचिव बेसिक शिक्षा अनुभाग पाँच उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ को।
श्री राहुल पचौरी, उप सचिव शिक्षा मंत्रालय, स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता, शास्त्री भवन नई दिल्ली, और अंत में राज्य परियोजना निदेशक समग्र शिक्षा उत्तर प्रदेश को भी ये पत्र शेयर हुआ है। दोस्तों आप वीडियो में बने रहिए, आगे हम बताएंगे कि जो, अ, क्वेश्चनर रहेगा उसमें कौन सी एकेडमिक एक्टिविटीज़ हैं, कौन सी नॉन एकेडमिक एक्टिविटीज़ हैं, शिक्षकों को काम क्या करने हैं। आगे दोस्तों चलते हैं। तो दोस्तों राहुल पचौरी जी का ये पत्र है, भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग शास्त्री भवन नई दिल्ली से जारी हुआ है। अब यहाँ पे बात क्या हो रही है, बात ये हो रही है as you are aware the national educational policy 2020 has accentuated the teachers must be at the center of the fundamental reforms in education system and has accordingly recommended to prevent the large amounts of time spent currently by teachers on non-teaching activities. दोस्तों यहाँ पे बात हो रहा है कि शिक्षक परिवर्तन की धुरी है, किसी भी प्रकार का परिवर्तन है वो शिक्षकों के हाथ में ही है, लेकिन शिक्षक गैर शैक्षणिक कार्यों में नियोजित होते हैं। In this regard, two Google survey questionnaires have been developed, one for school head principals and the second for teachers by the department to assess the time spent by teachers in various activities, including both teaching and non-teaching activities. The Google Forms can be accessed the following links. यहाँ पे बात हो रही, इसीलिए शिक्षकों से क्या कराया जा रहा है। पहला जो गूगल फॉर्म जनरेट किया गया है वो हैडटीचर के लिए है, प्रिंसिपल के लिए है, और दूसरा जो है सहायक शिक्षकों के लिए है। उनकी परेशानियों को, उनकी बातों को कम से कम भारत सरकार महसूस करना चाहती है, जिससे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को फ्रेम करने में, ऐसी नीतियों को बनाने में आसानी होगी। It is requested to please ensure that the form first is filled by school head principal and form second is filled by at least 1% of teachers, including primary, upper primary, secondary and senior secondary teachers in your respective state or union territories. Kindly note that these questionnaires are to be filled directly online and filling of all Google survey forms may be completed latest by 15th Feb 2022. For any Google form related clarifications, please contact Mr. Wamiq Tawheed and Mr. Suresh Baldoi. तो दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है कि सुरेश ब-, अ, बालोदी जी से भी आप संपर्क कर सकते हैं, सॉरी। और ये जो है 15 फरवरी तक फॉर्म को फिलअप करने हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। अब school teachers questionnaire survey form 2 for teachers, study on time spent by teachers on various activities including teaching and non teaching activities. तो यहाँ पे ये दिया गया है।
अब जो ज़रूरी चीज़ें हैं, name of the teachers, gender, mobile number, email name, name of the school, full postal address of the school, school UDISE code, village, ward, block, district, pin code, state, type of teachers, regular है या कॉन्ट्रेक्चुअल है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस ऑफ टीचर और सोशल ग्रुप यानी जनरल है, S C, S T, O B C, minority, total teaching experience in years, total working years in current in school, कितने वर्ष तक शिक्षण कार्य किए हैं, जिस विद्यालय में आप कार्य कर रहे हैं वर्तमान में वहाँ पे आपने कितने वर्ष व्यतीत किए, number of working days during the current academic year, जो वर्तमान सत्र चल रहा है उसमें वर्किंग डेज कितने रहे हैं आपके काम के, लोएस्ट क्लास आपकी विद्यालय की कौन सी है, न्यून जो जो सबसे छोटी कक्षा है वो कौन सी है, हाईएस्ट क्लास स्कूल में कौन सी है, टाइप ऑफ स्कूल कैसे है, बॉयज़ है, गर्ल्स हैं, केवल लड़के हैं, केवल लड़कियां हैं, या को एजुकेशन किसी एक में टिक करना है, शिफ्ट इन स्कूल यस या नो, शिफ्टिंग है कि नहीं है, management of school, department of education tribal, यहाँ पे मैनेजमेंट की बात हो रही है, local body, government aided, social welfare department, तो सोशल लोकेशन रूरल एरिया में है या अर्बन एरिया में है। तो दोस्तों ये सारी सब बातें हो रही हैं। Year of establishment of school, school कब स्थापित हुआ, when does the academic session start, month कब होता है एकेडमिक सेशन, जैसे अब हमारे यहाँ परिषदीय विद्यालयों में अप्रैल से होता है। अब यहाँ पे how many days in this academic session you did not teach at all due to such reason as given below, base the information from school records log book. छुट्टी पे आप रहे हैं, being on official duty not related to education, that is election work, census work, health activities, disaster management activities etcetera. तो जब आप वहाँ पे शिक्षण कार्य नहीं कर पाए तो कितने दिन नहीं कर पाए, क्या इलेक्शन ड्यूटी उसका कारण बना, क्या आपको जनगणना के कार्य में लगाया, क्या स्वास्थ्य संबंधी गतिविधियों में, क्या आपदा प्रबंधन में आपको नियोजित किया गया, अटेंडिंग ट्रेनिंग और meeting related to school education, training की बात हो रही है कि आप उस दौरान प्रशिक्षण किए। फिर being on other duties related to education that is enrolment drive, नामांकन बच्चों को बढ़ाने हैं, बाल गणना करनी है, child census, text book distribution में आपको लगाया गया, एड, एडमिशन रिलेटेड वर्क आपने किया, एमडी, एमडीएम रिलेटेड वर्क आपने किया, being busy with other administrative work within school that is salary collection, preparation of statistics और other information for the education department, completing school registers और मॉनिटरिंग फॉर्म्स। तो दोस्तों ये सारी सूचनाएं देनी है और ये पूरा का पूरा ऐसे फॉर्म जब आप खोलेंगे तो ये सारी की सारी चीज़ें दोस्तों आपके सामने खुद ही आएंगी और आपको ये एक प्रकार से सैंपल है, एक प्रारूप है, वो दिया गया है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि election and election related activities ये भी नॉन एजुकेशनल है, census related activities, disaster management, health related, school related non teaching activities, any other specify.
तो ये सारी अब आपके हेड टीचर का नाम, उनका designation, department, mobile number, email ID वगैरह, तो ये सारी सब दोस्तों बातें हो रही हैं, ये सारी की सारी चीज़ें। अब यहाँ पे नॉन एजुकेशनल जो एक्टिविटी है यहाँ नौ प्रकार की दी गई हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड वर्क आपने किया, विद्यालय की चहार दीवार वगैरह, इलेक्शन ड्यूटी किया, प्लानिंग आपने कोई किया, includes development of the school development plan, survey आपने किया, डेटा कलेक्ट किया, बाल गणना किया या जनगणना किया, school committee and programs, scholarships से रिलेटेड काम किया, मेंटेनिंग रिकॉर्ड्स यानी विद्यालय अभिलेखों को दुरुस्त किया, सोशल ऑडिट में आपने समय व्यतीत किया, डिजास्टर रिलीफ में आपने काम। कुल मिलाकर के दोस्तों यहाँ पे भारत सरकार राज्य सरकार के माध्यम से जानना चाहती है कि मिड डे मील हो, इलेक्शन ड्यूटी हो या कोई भी अदर वर्क हो, उसमें शिक्षकों का जो नॉन एजुकेशनल एक्टिविटीज़ है उसमें शिक्षकों का कितना समय चला जा रहा है, कोई ना कोई प्लान भारत सरकार बनाएगी, क्योंकि शिक्षक धुरी है। जैसे कि अभी बात हुआ, परिवर्तन का वाहक है। आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आपको कैसा लगा, आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, इसे अपने जैसे दोस्तों तक जरूर शेयर करें। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.